नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube प्लेटफॉर्म राजस्थान मौसम में। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में, जिसमें बताएंगे आगामी 24 घंटों के अंदर कैसा रहेगा मौसम, कहां कहां पे बारिश होने की संभावना रहेगी। इसके साथ ही बताएंगे आपके ज़िले का भी ताज़ा मौसम का हाल। तो आप सभी किसान भाइयों से निवेदन रहेगा, वीडियो को अंत तक देखिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। आपका अपना चैनल है, अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। किसान भाई, ट्रफ रेखा है काफ़ी उत्तरायण हो चुकी हैं और जम्मू कश्मीर से होते हुए ये उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश से होते हुए जो उत्तर भारत के राज्य हैं वहाँ से ये गुजर रही हैं। और आज ज़्यादातर जो बारिश की गतिविधियां हैं इसी ट्रफ रेखा के आसपास के क्षेत्रों में होने की संभावना रहेगी, जिसमें जम्मू कश्मीर में एक डब्ल्यू डी भी आ रहा है जो कि काफ़ी प्रभावी है। तो उस डब्ल्यू डी के कारण भी आज जम्मू कश्मीर के आसपास के क्षेत्रों में बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। वहीं हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड में भी अच्छी खासी बारिश देखने को मिलेगी। वहीं राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली, पंजाब, हरियाणा के उत्तरी क्षेत्र हैं, उत्तर प्रदेश के उत्तरी और उत्तरी पूर्वी क्षेत्र हैं, यहाँ पे भी बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। और राजस्थान की बात करें तो राजस्थान के भी उत्तर पूर्वी और दक्षिण पूर्वी भाग है, यहाँ पे आज मूसलाधार बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिलेगी। अभी की लाइव सैटेलाइट तस्वीर आपकी स्क्रीन पे है, आप देख सकते हैं कुछ हनुमानगढ़ से लेके गंगानगर, कुछ सीकर झुंझुनू के भाग हैं, कुछ चूरू के भाग हैं, यहाँ पे बारिश की गतिविधियाँ हो रही हैं। वहीं अलवर और राजधानी जयपुर के क्षेत्रों में भी अभी बारिश की हो गतिविधियाँ हो रही हैं। कुछ दौसा और सवाई माधोपुर के भाग है, यहाँ पे भी बारिश की गतिविधियाँ हो रही हैं। वहीं भीलवाड़ा, चित्तौड़, अजमेर, पाली के भागों पे भी अभी सुबह सुबह बारिश की गतिविधियाँ हो रही हैं। वहीं कुछ झालावाड़ और बूंदी के भाग है, यहाँ पे भी आज सुबह सुबह बारिश की गतिविधियाँ हो रही है। आइए जानते हैं आगामी 24 घंटों के अंदर कैसा रहेगा मौसम। सबसे पहले देखते हैं भारतीय मौसम विभाग का ग्राफ। तो किसान भाइयों, मैंने पहले भी आपको बताया है कि आज ट्रफ रेखा है काफ़ी उत्तरायण हो चुकी है। तो ट्रफ रेखा के आसपास वाले क्षेत्रों में आप देख सकते हैं भारी से अति भारी बारिश की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। वहीं उत्तर और उत्तर पूर्वी राजस्थान के भी जयपुर संभाग, भरतपुर संभाग और बीकानेर संभाग के गंगानगर, हनुमानगढ़, कुछ चूरू के और साथ ही सीकर, झुंझुनू के भाग हैं, राजधानी जयपुर, अलवर, भरतपुर हैं, इनके जो क्षेत्र हैं यहाँ पे आज खंड बारिश की संभावना रहेगी। कुछ स्थानों पर मूसलाधार बारिश जैसी गतिविधियां भी देखने को मिल सकती हैं। वही धौलपुर के भाग है, यहाँ पे भारी से अति भारी बारिश जैसी गतिविधियां भी देखने को मिल सकती हैं। सवाई माधोपुर और कुछ टोंक के भाग है, यहाँ पे भी मूसलाधार बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिलने वाली है। इसके साथ ही कोटा, बूंदी, बारा, झालावाड़ी के भागों में भी आज बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। वही उदयपुर संभाग के भागों में भी आज बारिश की गतिविधियां देखने को मिलेगी। आइए राजस्थान के मैप के थ्रू तैंतीस जिलों का मौसम का हाल जानते हैं, आपके जिले का कैसा रहेगा मौसम।
चलिए शुरुआत करते हैं बीकानेर संभाग से, जिसमें गंगानगर, हनुमानगढ़, बीकानेर और चूरू। साथियों, इन जिलों की बात करें तो इन जिलों के ज़्यादातर क्षेत्रों पर बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम शुष्क रहेगा, लेकिन कुछ गंगानगर के उत्तरी और पूर्वी भाग है, यहाँ पे बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिल सकती हैं। कुछ हनुमानगढ़ के, चूरू के, झुंझुनू के, सीकर के भाग है, यहाँ पे बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिल सकती हैं। जहाँ पे मैंने ये घेरा दर्शाया है, यहाँ पे कुछ स्थानों पे मूसलाधार बारिश जैसी गतिविधियाँ देखने को मिल सकती हैं और आज सुबह सुबह भी यहाँ पे बारिश की गतिविधियाँ हो रही हैं, जिसमें झुंझुनू, सीकर, जयपुर, अलवर, दौसा, भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर, टोंक के भाग रहेंगे। यहाँ पे मूसलाधार बारिश जैसी गतिविधियाँ देखने को मिल सकती हैं। वही बात करते हैं कोटा संभाग की, कोटा बूंदी, बारा, झालावाड़। साथ ही इन जिलों की बात करते हैं, इन जिलों में आज भी बारिश की गतिविधियां चालू रहेगी। कुछ स्थानों पर भारी बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं, तो कुछ स्थानों पर हल्की बारिश के बीच में मौसम शुष्क रहने का भी अनुमान रहेगा। वही बात करते हैं अजमेर, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़। साथियों, इन जिलों की बात करें तो इन जिलों में भी आज इंद्र देवता मेहरबान रहने वाले हैं। आज सुबह सुबह ही यहाँ पे बारिश की गतिविधियाँ हो रही हैं और आज दिन को भी यहाँ पे बारिश होने की संभावना रहेगी। शाम के समय में भी दोबारा से मौसम बनने की संभावना यहाँ पे रहेगी। कई सारे स्थानों पे भारी बारिश जैसी गतिविधियाँ भी देखने को मिल सकती हैं और कुछ छोटे जो नदी नाले हैं वो भी उफान पे आ सकते हैं और बांध भी लबालब होने की संभावना बन रही है। बात करते हैं उदयपुर संभाग की। उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ और राजसमंद। साथ ही इन जिलों की बात करते हैं, इन जिलों में भी आज अच्छी खासी एक्टिविटी देखने को मिलेगी। सुबह सुबह है निचले स्तरीय बादलों के साथ में झड़ी जैसी बारिश भी देखने को मिल सकती है और कुछ ऊंचाई वाले बादल भी आ सकते हैं उनके साथ में, तो उनसे भी झड़ी वाली स्थिति देखने को मिल सकती है, जो कि बिना गर्जना के साथ में बारिश की गतिविधियां देखने को मिलने वाली है। बात करते हैं जोधपुर संभाग की, जिसमें जोधपुर, जैसलमेर, बाड़मेर। साथियों, इन जिलों की बात करते हैं, इन जिलों के आज ज़्यादातर क्षेत्रों पर बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम शुष्क रहेगा, लेकिन कुछ स्थानों पर हल्की बूंदाबांदी या फिर गर्जना वाली स्थिति होने की संभावना बन सकती है। विशेष तौर पर बाड़मेर के पूर्वी, जोधपुर के दक्षिणी और मध्य भाग, जोधपुर शहर के आसपास के भाग, यहाँ पे कुछ गर्जना वाली स्थिति है आज दोपहर के बाद में बन सकती है। उनके बारे में भी आगामी मौसम बुलेटिन में और ज़्यादा सटीकता के साथ में आपको बताया जाएगा। वही जालोर और सिरोही की बात करें साथ ही इन जिलों की बात करें तो इन जिलों में आज सुबह सुबह कुछ स्थानों पर बूंदाबांदी होने की संभावना रहेगी। दोपहर के बाद में पुनः मौसम बदलने की संभावना रहेगी और जालोर शहर के उत्तरी भाग और जालोर शहर के आसपास के क्षेत्र हैं, सिरोही के लगभग समस्त भाग है, पाली के भी लगभग समस्त भाग है, यहाँ पे खंड बारिश जैसी गतिविधियाँ देखने को मिल सकती है और कुछ स्थानों पे भारी बारिश जैसी गतिविधियाँ भी देखने को मिल सकती हैं, जो कि पाली की मैं बात कर रहा हूँ। और पाली के कई सारे नदी नाले हैं, उसमें उफान देखने को मिल सकता है। कल जालोर में एक घटना हुई थी।
सिरोही में भारी बारिश होने के कारण उसका जो जल है यानी पानी है वो तेज़ी से जालोर की ओर आगे बढ़ा था और जालोर के रामसिंह के पास से जो मेन हाईवे है उनके ऊपर से उस पानी ने रोड को क्रॉस किया और उसमें चलते वक्त एक कार है वो पानी के अंदर भी बह गई थी। क्योंकि सिरोही में जब भी बारिश होती है, पाली में जब भी बारिश होती है तो उनका पानी जालोर की ओर आता है, क्योंकि वो पहाड़ी क्षेत्र है और जालोर है ये मैदानी क्षेत्र है, तो मैदानी क्षेत्र में पानी आता है। और यहाँ पे कल कार भी बहने की सूचना है और वहाँ पे जन हानि होने की भी सूचना हमारे पास में मिल रही है। तो जब भी पानी ऐसे तेज़ बहाव के साथ में सड़कों से या फिर रास्तों से बहे तो आपको भी सचेत रहने की ज़रूरत है। तो किसान भाई इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं दोपहर के दो बजे वाले वीडियो में। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।